वेल्कम बैक टू माई चैनल इट्स मी अमबर आज का जो हमारा टूटोरियल है वह है मैजिकल एफेक्टेड वाइटनिंग ग्लोइंग रेमेडी रेमेडी स्टाट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आ लोगा करता है यहां कि Champions इलने आप को भी ले सकते हैं मेरे पास यहां मेरे पास यहो को. ले सकति पूडर में फिल्न हो मेरे पास सकती है और रिल्ख काऊ सब्सक्राइब कर आई तो हमारे स्कीम्रणी को च्रुटन ने पारी हुँ बहुतaires तेरमिक पाउडर यह हमारे पास है टेरिमिक पाउडर आती बेक्टेरियल होता है जैसे रिंपल्स पढ़ पास है रिंकल्स पर जाते है उनके उनके बहुत अच्छा वाइट करता है एक बनाने का तरीका बताते हैँ एस पून पठाया इसमें यह दो स्पून हम इसमाचा पॉल डालिंगे वन पून इसमें ड्राय मिल्क यूज किया जाएगा बने स्पून जब टी स्पून ले लीजिए और वन इसमें ट्रामिक पॉडर ही यूज किया जाएगा तो कोई बात नहीं है आप फेस वाश कर लेना अच्छा से अच्छे तरीके से मैक्स करेंगे इसका एक पैक तैयार हो जाएगा इसका एक पैक अच्छा सा तैयार हो गया क्रीमी पैक कॉटन से हम हेल्प लेंगे यह अपने फेस पे आप अच्छी तरीके से अप्लाय करो पिर इसको हलके हलिए हाँ से हम रप करेंगे कॉटन के जरी रप कर लीजे आप यह पिर आप अपने फिंगर से कर सकते हो तो फिंगर से कर लो मैं आपको फिंगर से करके दिखाती हूँ अब इसका मसाज करेंगे अपने फेस पे वन वीक ही आप यूज करेंगे तो आपके सामने इसका रिजल कुदी ही आजाएगा आपकी डारकर टोन से स्किन लाइटर टोन पे आना शुरू हो जाएगी रिजल आपके सामने होगा इसका अब इसको 10 minutes के लिए लगे रहने देंगे हम 10 to 15 minutes के लिए अपने फेस पे लगे रहने देंगे पहले अच्छी से इसको रब कर लिजिए पपर एब इसको हम 10 to 15 minutes के लिए लगे रहने देंगे उसके बाद मैं इसको वाश करूंगे पर आप उसे result शेर करूंगे इसका अब यह देखिए मैंने 10 बंट के लगे रहने दिया था 10 बंट के बाद मैं इसको रिमोब कर रही हूँ अगर आप इसको वन वीक भी यूज करोगे तो आपके इसके न्टैन होगी वह इस पे पिंपल्स होगे वह भी रिमूव हो जाएंगे आपके डार्क स्पोट सोंगे वह भी रिमूव हो जाएंगे इसको अच्छा स्पेके रिमोफ पैरिंग में इतनी ग्लोइंग एफेक्ट दे गई है आपके जैसे लगेगा आप अभी ही पॉलर से फेशल करवा के आ रहे हो इतनी ग्लोइंग एफेक्ट देगा आपको देखे राय हो जाए मेरा पानी इए देखे मेरे हाद को अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज यसे लाइक करियेगा थैंक यू सो मच